हेलो दोस्तों एंड स्वागत है आपका आज के एक और लेक्चर में, जहां हम डिस्कस करेंगे कुछ ज़रूरी समिट्स फ्रॉम 2023 टू 2024, जो कि आपके Prelims 2024 के लिए भी बहुत ज़रूरी है। साथ ही में आगे चल के ये आपके मेंस के international relations and political science and international relations के लिए भी ज़रूरी हो सकते हैं। बट सबसे पहले हम इनको देखेंगे Prelims के पर्सपेक्टिव से for a quick revision. Importantly second part है ये वीडियो का। पहले पार्ट में लास्ट वीक हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं the BRICS summit, the G seven summit, G twenty summit and the COP twenty eight, and इनके बारे में जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं which you should remember. If you haven't seen that video, go back and watch it. आज इस लेक्चर में we will be focusing on two summits, the 2023 NATO summit जिसे विलनियस समिट भी बुलाया गया है, and secondly World Trade Organization की मिनिस्टीरियल कॉन्फ्रेंस थर्टीन्थ, राइट, जो थर्टीन्थ मिनिस्टीरियल कॉन्फ्रेंस हुई अबू धाबी में, हम उसे डिस्कस करेंगे। सबसे पहले तो नेटो समिट के बारे में क्विकली बात करते हैं। अब हमें पता है नेटो जो है which is the North Atlantic Treaty Organization, या जिसे कई बार नॉर्थ अटलांटिक अलायंस भी बुलाया जाता है, एक इंटर गवर्नमेंटल मिलिट्री अलायंस है, राइट, जिसको वर्ल्ड वॉर के अंदर जो है, जो in the aftermath of the second world war, second world war जो है इसे इस्टेब्लिश कर दिया गया था, ठीक है। और ये इंप्लीमेंट करते हैं नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी को भी, जिसको 1949 में साइन किया गया था। बेसिकली नेटो क्या है, अगेन कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चंस भी Prelims में आ सकते हैं। तो नेटो को हम क्या बुलाएंगे? नेटो एक कलेक्टिव डिफेंस का सिस्टम हो सकता है, एक collective security, collective defence pact जो है इसको हम मान सकते हैं, राइट, जिसका एक बहुत ज़्यादा यूज जो है किया गया था, देखा गया था इसे even during the cold war. और इसके मेन हेडक्वार्टर्स जो हैं ब्रसेल्स के अंदर बेल्जियम में लोकेटेड हैं। Now importantly initially ये फॉर्मुलेट किया गया था 12 फाउंडिंग मेंबर्स के साथ, एंड ओवर टाइम इसके अंदर मेंबर्स ऐड करते गए हैं, प्रेजेंटली रीचिंग 32। नाउ 2023 के अंदर लिथुआनिया में विलनियस जो है वहां पे ये समिट हुआ था, which is why it is called the Vilnius summit. Now सबसे पहले obviously a main area of focus was providing support for Ukraine. In fact one of the area, जब हम बात करते हैं, one of the reasons why Russia turned aggressive was this west eastward expansion of NATO, right? तो ईस्ट की तरफ एक्सपैंड करते हुए यूक्रेन ने भी जो है एक रेडीनेस दिखाई थी to be a part of NATO, and Russia अपने आसपास का जो बफर जोन है उसे सेफगार्ड करके रखना चाहता था।
Now a major area of focus was again Ukraine. But क्या यूक्रेन को मेंबरशिप दे दी गई? नहीं, अभी नहीं दी है। बट हाँ, इस समिट में नेटो ने कुछ स्टेप्स लिए हैं जहां पे इन्होंने अंडरलाइन किया कि इवेंचुअली हम यूक्रेन को मेंबरशिप देना चाहते हैं। और इसी के लिए उन्होंने जो एक रिक्वायरमेंट थी, जो पहले एक रिक्वायरमेंट थी of the membership action plan, उसको हटा के अब एक नया नेटो यूक्रेन काउंसिल बना दिया है और साथ ही में अपग्रेड कर दिया असिस्टेंट पैकेज यूक्रेन के लिए to a multi year programme. Then very importantly इसी के साथ आई जी सेवन, राइट। हमने जी सेवन भी किया था, G seven group of countries हमने डिस्कस की थी। तो G seven declaration on Ukraine, जहां पे जी सेवन कंट्रीज ने एक you know joint declaration जो है सपोर्ट की, वो यूक्रेन के लिए आगे रखी, जहां पे इन्होंने एक मल्टीलेटरल फ्रेमवर्क प्रोवाइड किया है, जहां इन्होंने कमिट किए हैं certain bilateral security measures with Ukraine including military and financial aid, and साथ ही साथ में that emotionally and international platforms पे हम आपके साथ सॉलिडारिटी एंड सपोर्ट दिखाते रहेंगे। Then another major outcome was strengthening of deterrence and defence. And यहाँ पे नेटो ने बहुत सारे मेजर्स की बात की है इसको इन्हांस करने के लिए, दोनों ही conventional and non military hybrid threats, जो नई थ्रेट्स उभर के आ रही हैं उन्हें काउंटर करने के लिए, इंक्लूडिंग वेरी वेरी इंपॉर्टेंटली नए रीजनल प्लान्स की भी establishment, including what is now called the allied reaction force, and साथ ही में नेटो की air and missile defence posture के अंदर भी इन्होंने इसे स्ट्रेंथन करने की जो है बात की है, because इनका मानना है कि जैसे जैसे थ्रेट्स जो हैं बढ़ती जा रही हैं, रिविजनिस्ट पावर्स आगे आती जा रही हैं, तो हमें इन्हें काउंटर करने के लिए इनकी रिक्वायरमेंट चाहिए होगी। ये जो अलाइड रिएक्शन फोर्स है ये भी एक नई, एक नई फॉर्म की multi national plus multi domain, multinational भी है और मल्टी डोमेन भी है, राइट, जो कि एक रैपिड फोर्स होगी, एक रैपिड रिएक्शन फोर्स होगी जो कि मेंटेन की जाएगी बाय नेटो। ठीक है, ये जो अलाइड रिएक्शन फोर्स है, राइट, ऑलरेडी, अ, अ, जो है भी एग्जिस्ट करती है, इनको ये अब और स्ट्रेंथन कर रहे हैं और ये बहुत ही रेडी होगी और टेक्नोलॉजिकली भी बहुत एडवांस होगी to counter, you know, a land हो जाए, एयर रिस्पॉन्स हो जाए, मैरीटाइम रिस्पॉन्स हो जाए, कोई भी रिस्पॉन्स हो जाए, उसको लेने के लिए जो है ये तैयार रहेगी।
ठीक है, साथ ही साथ में इन्होंने ये भी कहा है कि ये जो नेटो का, ये जो रिस्पॉन्स फोर्स है इसको हम बेटर यूज ऑफ टेक्नोलॉजी के थ्रू, एक्सरसाइजेस के through, even disaster relief etcetera के अंदर एंड बहुत सारे और सिक्योरिटी चैलेंजेस जो कि से आ सकते हैं इंक्लूडिंग पायरेसी एटसेट्रा, इसको भी कर्टेल करने के लिए यूज कर सकते हैं। ठीक है, तो ये अलाइड रिएक्शन फोर्स जो है आपने याद रखना है। देन वेरी इंपॉर्टेंटली बात हुई डिफेंस स्पेंडिंग कमिटमेंट्स की, जिसको लेके काफी ज्यादा प्रॉब्लम्स आती रहती है। इनफैक्ट ट्रंप जब प्रेसिडेंट थे उन्होंने भी इस मुद्दे को काफी ज्यादा उठाया था। समिट ने अब रीअफर्म किया है अलाइज की कमिटमेंट को to spending at least 2% of their GDP on defence, जिसके थ्रू ये क्लोज कर सके इन्वेस्टमेंट गैप एंड जो एम्बिशियस डिफेंस एंड फोर्स के गोल सेट कर रहे हैं उन्हें ये अचीव कर पाए। Then very importantly, both 2023 and 2024 witnessed the expansion of NATO. सबसे पहले तो स्वीडिश असेशंस एंड इसके जो रिलेशंस विद टर्की हैं ये इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। इस समिट में there was a major breakthrough achieved with the announcement of Turkish support for the Swedish accession to NATO, following Hungary's intention also to support Sweden. अब फिनलैंड ने ज्वाइन कर लिया था NATO in 2023 as 31st member. वहीं पे 2024 में finally with the agreement of Turkey and Hungary, Sweden has also ended up becoming the 32nd member. And very importantly, अब जो हम ये नॉर्दर्न एरियाज देखते हैं surrounding Russia, we see an expansion of NATO in this area as well. So अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि किस तरह से नेटो की ईस्टवर्ड एंड नॉर्दर्न जो है एक्सपेंशन होती जा रही है, right, almost leading to an encirclement of Russia. Then very importantly, not just Russia, but now there is also identify, uh, identification of new challenges, particularly in the Asia Pacific region, जहां पे इन्होंने बात की for the need of cooperation and stance of on China. तो समिट ने हाईलाइट किया कि नेटो अब फोकस करेगा ना ही सिर्फ यूरोप के फ्रंटियर पे but also Indo Pacific region में with the participation of Asia Pacific की countries like Japan, South Korea, Australia and New Zealand, particularly to address the kind of assertive revisionist threat which is being posed by China. यहाँ पे अपनी रेजिलियंस एंड प्रिपेयर्डनेस दिखाने के लिए इन केस चाइना किसी भी तरह के कोअर्सिव टैक्टिक्स दिखाने की या एम्प्लॉय करने की इस एरिया में, चाहे ताइवान हो गया, चाहे साउथ चाइना सी हो गया, कहीं पे भी कोशिश करता है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं, कुछ इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स एंड आउटकम्स है with respect to the Vilnius NATO summit जो कि आपने याद रखनी है।
Next, very importantly, the WTO, World Trade Organization, जिसको लेके बहुत बड़ा जो है क्वेश्चन मार्क उठा हुआ है कि क्या चल रहा है, is it a dead organisation, major मुद्दे जो हैं इसको लेके चल रहे हैं, राइट। इसी की आई अब conference, the thirteenth ministerial conference, जो कि अबू धाबी के अंदर होल्ड की गई, राइट। हाउएवर यहाँ पे अगेन मेजर जो प्रॉब्लम्स थे ऑफ डिसफंक्शनिंग जो कि चलती जा रही है, वो अभी तक पूरी तरह से रिजॉल्व नहीं होती हुई हमें दिख रही, right. One of the major issues जो कि विटनेस किया जा रहा है पर्टिकुलरली, uh, WTO के अंदर with respect to its functioning has been due to the problems which have been created in its dispute resolution mechanism. And यहाँ पे भी रिफॉर्म्स की बात की गई है। MC12 जो इनकी पिछली कॉन्फ्रेंस थी उसके अंदर भी बात की गई, एंड MC13 में यही बोला गया कि हाँ जी हमने स्टेप्स उठाए हैं और हम और भी स्टेप्स उठा रहे हैं और कोशिश कर रहे हैं कि ये जो प्रॉब्लम्स है ये एंड ऑफ 2024 तक रिजॉल्व हो जाए। बट क्या अभी एपिलेट बॉडी के को लेते हुए, इसकी फंक्शनिंग को लेते हुए, in fact lack of functioning को लेते हुए कोई स्टेप्स लिए गए, कोई मेजर्स लिए गए? तो नहीं, वो अभी तक नहीं हो पाया है। Now what were certain things which came up in this ministerial conference? सबसे पहले आई the extension of the e commerce moratorium, right, which is a very very important development. तो 1998 से ही जो है ये मॉरेटोरियम चल रहा है ई कॉमर्स की जो, अ, अ, ई कॉमर्स, कॉमर्स की जो चर्चा है उसके ऊपर, ठीक है। तो अब यहाँ पे इसी ई कॉमर्स को लेके जो मॉरेटोरियम्स लगाए गए थे so as to say help the developing countries, उसके लिए कुछ चीजें आगे बढ़ी। तो बेसिकली इन्होंने क्या कर दिया है, इन्होंने एक्सटेंड एक और 2 साल की एक्सटेंशन दे दी है on the e commerce moratorium जो कि 98 से चलता जा रहा है, ड्यूरिंग विच कंट्रीज जो है उन्होंने अग्री कर लिया कि हम टैक्सेस नहीं लगाएँगे ऑन डिजिटल ट्रेड, राइट। तो उन्होंने क्या बोला कि ये जो कस्टम ड्यूटीज है इलेक्ट्रॉनिक ट्रांसमिशंस पे एटलीस्ट अभी मार्च 31 2026 या MC14, राइट, जो भी पहले आ जाए वो डेडलाइन है जब तक हम ये नहीं लगाएँगे। साथ ही में इसके साथ इन्होंने बोला एक वर्क प्रोग्राम भी होगा जिसके थ्रू हम स्किल कर सके, इनेबल कर सके डेवलपिंग कंट्रीज को, ताकि इस डिजिटल कॉमर्स, ई कॉमर्स के सेक्टर में ये डेवलपिंग कंट्रीज जो है अपनी कैपेबिलिटीज को बेहतर बना सके, बढ़ा सके, to be able to deal with the same, ठीक है। तो अब ये जो 1998 से ये रेगुलरली एक्सटेंड होता जा रहा है e commerce moratorium, and MC13 ने डिसाइड किया कि अब हम दोबारा इसको रिन्यू कर रहे हैं एटलीस्ट टिल MC14 और मार्च 31 2026, ठीक है। तो डेवलपमेंट डायमेंशन के ऊपर फोकस करते हुए, राइट, क्योंकि उन्होंने बोला कि देखिए इसे जो है हमने ये जो, अ, मोरेटोरियम है on imposition of customs duty, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है पर्टिकुलरली बिजनेसेस के लिए, चाहे वो छोटे हों या बड़े हों, राइट। तो इसलिए हम इसे एक्सटेंड कर रहे हैं। देन वेरी इंपॉर्टेंटली आता है ट्रिप्स का non violation and situation complaints, right. तो अब ये देखा जा रहा है कि as an extension of this e commerce moratorium, ministers ने डिसाइड किया कि हम एक्सटेंड कर रहे हैं moratorium on what is called the non violation and situation complaints against what is known as, uh, जो हमारा ट्रिप्स अग्रीमेंट है उसके अंदर भी, ठीक है। जहां पे इन्होंने कहा कि ये अलाउ करेगा डब्ल्यूटीओ मेंबर्स को to challenge IP related measures जो कि इवन दो कंसिस्टेंट नहीं है ट्रिप्स ऑब्लिगेशंस के साथ, नॉनदलेस अंडरमाइन करते हैं बेनिफिट्स को expected from the agreement, but कोई लीगल डिस्प्यूट्स जो है इनके ऊपर ना उठे, राइट। बेसिकली इन्होंने कहा है कि हम होल्ड ऑन कर देंगे प्रैक्टिस को जहां पे चैलेंज किए जा सकते हैं certain intellectual property rights even though they don't really break any trade agreements, जिसका मतलब है countries can not be taken to court for actions जिसके कारण, uh, you know कुछ एक्सपेक्टेड ट्रेड बेनिफिट्स जो हैं ये अपसेट हो जाते हैं, राइट, अनलेस, अनलेस ये क्लियरली एंड आउटराइटली ब्रेक कर रहे होते हैं अग्रीड ट्रेड रूल्स को। बेसिकली ये किया जा रहा है टू अवॉइड लीगल बैटल्स, क्योंकि बहुत ही कॉम्प्लेक्स होते हैं इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट इश्यूज, तो ग्लोबल ट्रेड को ये कई बार हार्म भी कर सकते हैं ऐसे ऑनगोइंग लीगल इश्यूज, तो इनको आराम से सॉर्ट आउट किया जा सके without getting into too much legal disputes, उसके कारण जो है इसे एक्सटेंड किया गया है इस मोरेटोरियम को। देन आते हैं very importantly the plurilateral agreement on domestic regulation of services. Now, uh, WTO के अंदर अब कुछ स्टेप्स क्या लिए जा रहे हैं that plurilateral agreements have come into vogue. Now plurilateral groupings के बारे में भी आपने सोचा होगा, uh, सुना होगा, which aren't multilateral, मतलब इसमें सारी कंट्रीज मेंबर्स नहीं होती बट स्पेसिफिक कंट्रीज होती हैं। सिमिलरली अब प्लूरिलेटरल अग्रीमेंट्स भी आ रहे हैं जहां पे certain countries can pick and choose to be a part of the same. तो ऐसा ही एक प्लूरिलेटरल अग्रीमेंट है in the form of domestic regulation of services, right, जहां पे ये अग्रीमेंट जो है, अ, ये फोर्स में आया at the MC thirteen, which hopes to streamline as well as simplify regulatory procedures जिसके थ्रू सर्विसेज के अंदर जो ट्रेड है ये फैसिलिटेट हो पाए। इसे सपोर्ट किया गया है by 72 WTO members, particularly developed and major economies like US and European Union as well as China, जो कि कवर करते हैं 90% of global trade in services को। अब इसका पर्पस क्या है? बेसिकली पर्पस है इंक्रीज करना ट्रांसपेरेंसी को, प्रिडिक्टेबिलिटी को एंड एफिशिएंसी को ऑफ ऑथराइजेशन प्रोसीजर्स फॉर सर्विस प्रोवाइडर्स जो कि फॉरेन मार्केट्स के अंदर बिजनेस करना चाहते हैं। साथ ही में रिड्यूस करने की कोशिश करेंगे जो अनइंटेंडेड ट्रेड रिस्ट्रिक्टिव इफेक्ट्स होते हैं ऑफ सर्टन मेजर्स, जैसे कि लाइसेंसिंग रिक्वायरमेंट्स या और जो प्रोसीजर्स हो जाते हैं जैसे कि क्वालिफिकेशन रिक्वायरमेंट्स के अगर आप यहाँ पे बिजनेस करना चाहते हैं तो आपकी ये ये क्वालिफिकेशंस आपने फुलफिल करनी है, या ऐसे टेक्निकल स्टैंडर्ड्स जो है आपने उन्हें फुलफिल करा होना चाहिए, राइट। तो ऐसे इश्यूज को वो रिजॉल्व एंड स्मूदन आउट करना चाहते हैं, जिसके लिए ये प्लूरिलेटरल अग्रीमेंट जो है ये बनाया गया है। Then we have very importantly एक और प्लूरिलेटरल अग्रीमेंट था, however unlike the domestic services regulation इसे अडॉप्ट नहीं किया गया, it is the non adoption. तो ये भी एक इंपॉर्टेंट मुद्दा बन गया है। ये प्लूरिलेटरल अग्रीमेंट क्या है? On investment facilitation for development, which was launched under a joint statement initiative, right. और इसे इलेवेंथ मिनिस्टीरियल कॉन्फ्रेंस के अंदर जो है लॉन्च किया गया था। सत्तर कंट्रीज जो है इसे इनिशिएट कर रही थी, पर्टिकुलरली लेड बाय चाइना। और इसका मेन आइडिया क्या है कि legally binding, predictable, transparent and open provisions हम बनाएं जिसके थ्रू इन्वेस्टमेंट फ्लोज जो हैं वो हम इंश्योर कर पाए। However, certain countries, particularly India and South Africa, haven't really been happy about it, and इनके कारण ही ये अग्रीमेंट जो है अडॉप्ट नहीं हो पाया, राइट? बिकॉज अडॉप्शन के लिए आपको सारे मेंबर्स की अग्रीमेंट चाहिए, which is under the annexure four, right? तो माराकेश अग्रीमेंट के एनेक्सचर फोर के अंदर ये रिक्वायरमेंट है दैट सारी कंट्रीज को अडॉप्शन के लिए अग्री करना पड़ेगा। और इन्होंने इसको बोला, इन्होंने कहा कि ये एक नॉन ट्रेड इशू है, इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड है और ये within the framework of WTO as a trade body नहीं फॉल करता। साथ ही में इंडिया ने ये भी कहा कि जो इश्यूज हैं, राइट, जैसे कि जो दोहा डेवलपमेंट एजेंडा के ऊपर एग्रीकल्चर का इशू हो गया, आप उन्हें तो रिजॉल्व कर नहीं पा रहे, तो ये कहते हैं कोई भी नया इशू जो है ये कंसिडर नहीं करना चाहिए अनलेस जो पास्ट मैंडेट्स हैं उनको आप पूरा नहीं कर पाते या फिर उनके ऊपर कोई एक्शन नहीं लिया जाता, तब तक हम नए इश्यूज के ऊपर काम नहीं करना चाहते, right, which led to the non adoption of this IFD agreement. Then very importantly MC twelve के अंदर आया था अग्रीमेंट ऑन फिशरी सब्सिडीज, और इसी को ये और स्ट्रेंथन करना चाहते थे एट एमसी ट्वेल्व। बेसिकली ये जो अग्रीमेंट ऑन फिशरीज है ये प्रोहिबिट करता है ग्रांटिंग और maintaining of subsidies to entities जो कि इलीगल, अनरिपोर्टेड या अनरेगुलेटेड फिशिंग कर रहे हैं, या फिर fishing of overstocked fish, over fish stocks जो हैं उसके अंदर है। वेरी इंपॉर्टेंटली ये पहला डब्ल्यूटीओ अग्रीमेंट है जहां पे सबसे ज्यादा मोस्टली जो है सस्टेनेबिलिटी रिलेटेड ऑब्जेक्टिव जो है उसके ऊपर ये फोकस करता है, which is sustainably preserving world के फिशरीज स्टॉक को। नाउ जो MC 13 था उसके प्रीसीडिंग जो चार हफ्ते थे, these were dubbed as the fish month by WTO, hoping कि यहाँ पे और ज्यादा काम होगा। फर्स्ट मार्च 2024 तक 71 मेंबर्स इसे रैटिफाई कर चुके हैं। अभी भी 39 रैटिफिकेशन की रिक्वायरमेंट है to cross the threshold of 110, जिसके थ्रू, जिसके बाद जो है ये agreement will come into force. However जो एग्जिस्टिंग इश्यूज थे वो MC 13 में रिजॉल्व नहीं हो पाए हैं, particularly with respect to subsidies जो कि कंट्रीब्यूट करते हैं to over capacity and over fishing, जहां पे अभी भी कंसेंसस नहीं आया है even after MC 12 and MC 13। ये जो आइडियाज हैं ये बेसिकली बैलेंस करने की कोशिश करते हैं prohibition on subsidies with certain exceptions जहां पे प्रॉपर फिशरी मैनेजमेंट मेजर्स जो हैं वो लिए जा रहे हैं, एंड सबसे problematic issue of special and differential treatment, right. ये स्पेशल एंड डिफरेंशियल ट्रीटमेंट जो है ये ऐसी प्रोविजंस है जिनके थ्रू ये ईज करना चाहते हैं बर्डन ऑफ कंप्लायंस पर्टिकुलरली जो डेवलपिंग कंट्रीज हैं उनके ऊपर। और यही एक मेजर एरिया था, यही एक मेजर इशू था जिसके कारण थिंग्स could not progress और इंडिया ने भी अपनी काफी ज्यादा आवाज यहाँ पे उठाई थी। वहीं पे on the other hand coming from the opposite end, Pacific Islands का कहना था कि ये जो अग्रीमेंट है has not done enough to really put a hard stop on subsidies. वहीं पे यूएस कभी काम कर रहा था to include a forced labour provisions into fisheries negotiations, right, but इसके ऊपर भी काम नहीं हो पाया, जिसके कारण एज इट इज जहां तक MC 12 पे डेवलपमेंट हुई थी फिशरीज थी, वहीं तक जो है डेवलपमेंट हो पाई है with no further progress during MC 13। However इसके ऊपर चर्चाएं चलती जा रही है थ्रू आउट द ईयर, तो और मीटिंग्स जो चल रही हैं उनके अंदर इसके ऊपर चर्चा हो रही है। Then very importantly, agreement on agriculture, which is a part of the Doha Development Agenda, उसके अंदर भी कोई ब्रेक थ्रू नहीं आया है। इनफैक्ट MC 13 की शुरू होने से पहले ही एक्सपेक्ट ऑलमोस्ट कर लिया गया था that nothing really will happen, right. अभी एग्रीकल्चर नेगोशिएशंस जो है कब से चलती जा रही है और एक मेजर इशू जो है has been with respect to food security and public stock holding, जैसे कि इंडिया भी करती है। पब्लिक स्टॉक होल्डिंग के थ्रू स्टेट्स जो है इनको अलाउड है to purchase, stockpile and distribute agriculture goods, जिनके थ्रू ये रिटेन कर पाए एक supply of good for people in need, right, which is why this is linked to the idea of food security. Very importantly, this is also tied to the larger issue of कि किस तरह की सब्सिडीज अलाउड हैं एंड किस तरह की सब्सिडीज नहीं अलाउड है अंडर WTO, राइट, जिन्हें कैटेगराइज किया गया है amber box, blue box, green box, इन सब के अंदर। अगर आपके उ-, आपको इन, इन पे क्लैरिटी नहीं है तो आप हमारी PSIR की प्लेलिस्ट पे जा सकते हैं, वहां पे ये जो बॉक्सेस हैं डिटेल में आपको समझाए गए हैं। अगेन सिर्फ PSIR नहीं, आपके Prelims के लिए भी बहुत ज़रूरी हो सकते हैं, तो आप इसे देख सकते हैं।
Now MC nine जो कि 2013 के अंदर मिनिस्टीरियल कॉन्फ्रेंस हुई थी, तब अग्री किया गया था कि एक शॉर्ट टर्म शॉर्ट टर्म के लिए हम चैलेंज नहीं करेंगे पब्लिक स्टॉक होल्डिंग प्रोग्राम्स को जब तक एक परमानेंट सोल्यूशन नहीं मिलता है। अब MC thirteen के दौरान बेसिकली जो जी थर्टी थ्री एक ग्रुप ऑफ डेवलपिंग कंट्रीज है, उन्होंने यही कहा कि देखिए high time we should now be finding some form of resolution to this problem. ठीक है, उन्होंने ये आइडिया जो है आगे रखा कि कोई परमानेंट सोल्यूशन आना चाहिए, पर्टिकुलरली कि अब आप ग्रेटर स्टॉक होल्डिंग के लिए एक ज़्यादा फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ा दो एंड डब्ल्यूटीओ के जो नॉर्म्स हैं जो कि इतना ज़्यादा इसको क्लैम्प डाउन करने की कोशिश करते हैं उनको थोड़ा ज़्यादा जो है ईज कर दीजिए या वीकेन कर दीजिए। इंडिया जो कि एक मेजर वॉइस है with in the G thirty three, उन्होंने भी मेजर डिमांड जो है यहाँ पे रखी। हाउएवर बाकी countries weren't in agreement. Then very importantly एक और मुद्दा था the linkages between different agricultural issues, right, इसको भी जो है आगे रखा गया। बहुत सारी countries including Brazil and some within the Cairns group coalition. Cairns group coalition अब आपको पता होना चाहिए, Cairns group of free trading nations भी इन्हें बुलाते हैं। ये एक इंटरेस्ट ग्रुप है 19 एग्रीकल्चरल एक्सपोर्टिंग कंट्रीज का, right, including a lot of से इसमें सदर्न अमेरिकन कंट्रीज भी है जैसे कि अर्जेंटीना हो गई, Brazil, Chile, Colombia, Costa Rica, Guatemala हो गई, Paraguay, Peru, Uruguay, right, and a number of other countries also जैसे कि इंडोनेशिया, मलेशिया, कनाडा हो गई, ऑस्ट्रेलिया हो गई, New Zealand, Pakistan, Philippine, South Africa, Thailand, Ukraine भी है इसमें, वियतनाम भी है इसमें। और ये क्या चाहते हैं, ये बेसिकली लिबरलाइज लिबरलाइज करना चाहते हैं ग्लोबल ट्रेड को इन एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस, राइट। जहां पे इसके मेंबर्स जो हैं ये होप करते हैं to abolish export subsidies and trade distorting, again कौन से एम्बर बॉक्स, जिनके ऊपर जिनके ऊपर ये मेजर मुद्दा चलता जा रहा है कि आप इनको जो है हटाए, ये amber box domestic support on agriculture products को हटाए, जिसके थ्रू मार्केट एक्सेस जो है एक्सपोर्ट्स का वो बेहतर बनाया जा सके। ठीक है, इन्होंने डिमांड किया प्रोग्रेस ऑन अनरिलेटेड, ये कहते हैं चलो ये नहीं रिजॉल्व हो रहा तब तक हम बाकी जो मार्केट एक्सेस नेगोशिएशंस है इनके ऊपर कुछ कर लेते हैं। हाउएवर ऐसी लिंकेजेस के ऊपर बाकी कंट्रीज इंक्लूडिंग ईयू ने जो है उन्होंने मनाही कर दी, जिसके कारण एग्रीकल्चर के ले, को लेके कोई ज्यादा डेवलपमेंट नहीं हो पाई है एमसी थर्टीन के अंदर। ठीक है, तो अगर आपको ऐसा कोई क्वेश्चन आए दैट हाँ जी सिग्निफिकेंट डेवलपमेंट वाज मेड और some form of new agreement has been signed under MC thirteen with respect to agreement on agriculture, तो वो स्टेटमेंट गलत होगी। ठीक है, तो अब आपने ये चीजें याद रखनी है एंड इनको कंटिन्यूसली रिवाइज करते रहना है। जस्ट बिफोर एंडिंग, अगर आप अपनी रिवीजन को लेके अभी भी काफ़ी ज़्यादा टेंस्ड हैं या फिर एंक्शियस है, आप हिस्सा बन सकते हैं हमारे रैपिड रिवीजन कोर्स का, जो कि दोनों ही ऑनलाइन एंड ऑफलाइन मॉड्यूल में, ऑफलाइन मॉड्यूल में सिर्फ चंडीगढ़ के अंदर अवेलेबल है। न, अगर आप चंडीगढ़ के स्टूडेंट नहीं हैं तो आप ऑनलाइन हमें ज्वाइन कर सकते हैं और लाइव आपके साथ टीचर्स 6 से 8 घंटे हर रोज़ बैठ के एक हफ्ते के अंदर आपके जीएस के सारे सब्जेक्ट्स की जो है रिविजन्स फटाफट कराएंगे। ठीक है, तो आप इसका हिस्सा बन सकते हैं और या इसके ऊपर डिस्काउंट्स भी अवेल कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप 2025 की तैयारी कर रहे हैं तो हमारा Batch - 3 ऑफ PSIR कोर्स भी लॉन्च हो चुका है, जिसका आप हिस्सा बन सकते हैं। डू नॉट वेट कि अच्छा जब, अ, जून के अंदर Prelims हो जाएगा फिर मैं ऑप्शनल की तैयारी शुरू करूंगा या करूंगी, नहीं, that is the wrong way to go, right. तो आप विद और विदाउट आंसर इवैल्यूएशन या फिर मेंटरशिप के साथ भी, जहां पे आप सिलेक्टेड ऑफिसर कैंडिडेट से भी डायरेक्टली बात कर सकते हैं, ये कोर्स जो है ज्वाइन कर सकते हैं। डिटेल लेक्चर्स हैं, आंसर राइटिंग है, वीकली आंसर राइटिंग है, हाफ लेंथ टेस्ट है, फुल लेंथ टेस्ट है, टेलीग्राम ग्रुप है जहां पे मैं भी अवेलेबल होंगी सारे डाउट्स रिजॉल्व करने के लिए, राइट। आंसर राइटिंग, अ, के लिए इवैल्यूएशन है आपके लिए, मॉडल आंसर्स है, वीडियो सोल्यूशंस है एंड कंटिन्यूस हैंड होल्डिंग है, along with also current affairs, monthly current affairs के वीडियोस एंड अपडेट्स। अगर आप फाउंडेशन कोर्स खुद कर रहे हैं या खुद कवर करना चाहते हैं या कर चुके हैं तो आप हमारे करंट अफेयर्स कोर्स का भी हिस्सा बन सकते हैं to cope up with the dynamic elements of PSIR, right. This was all from my side. Thank you and see you soon.